भी तो सियासत खेलने के लिए सब कुछ।
केंद्र सरकार ने प्याज की कीमत और इसकी उपलब्धता को नियंत्रित करने के लिए बड़ा कदम उठाया है। इसके तहत 23 अक्टूबर 2020 से 31 दिसंबर 2020 तक के लिए प्याज पर स्टॉक सीमा लागू कर दी गई है। ये सीमा थोक विक्रेताओं के लिए 25 मीट्रिक टन और खुदरा विक्रेताओं के लिए 2 मीट्रिक टन रखी गई है। सरकार की तरफ से प्याज की जमाखोरी को रोकने के लिए ये कदम उठाए गए हैं। साथ ही केंद्र सरकार ने विभिन्न राज्यों को उनकी जरूरत के हिसाब से प्याज की आपूर्ति भी की है। सरकार ने पहली बार प्याज की बढ़ती कीमत को नियंत्रित करने के लिए एक लाख मीट्रिक टन प्याज का बफर स्टॉक बनाया है। इसके साथ ही सरकार ने बफर स्टॉक से प्याज को निकालकर बाजार में उपलब्ध कराने के लिए भी कदम उठाए हैं।
देखिए, अब ये जो स्टॉक लिमिट्स लगाए गए हैं, अब इसके बाद ये अंदाज़ा लगाया जाएगा कि किसके किसके पास उस स्टॉक लिमिट से अधिक onion अवेलेबल है। इसका मैसेज ये है कि no one is to hoard the onions and manipulate the prices, जिसका नुकसान आम कंज्यूमर को पूरे देश में सहन करना पड़े। That is the very strong message that we are giving out.
Covid 19 महामारी के खिलाफ जंग में सक्रिय मामलों में गिरावट का रुख जारी है। पिछले तीन दिनों से लगातार सक्रिय मामले कुल मामलों के 10 प्रतिशत से भी कम हैं। फिलहाल देश के पॉजिटिव मामलों में से सिर्फ आठ दशमलव नौ छह प्रतिशत मामले सक्रिय हैं और अभी ये संख्या छह लाख पिचानवे हजार पाँच सौ नौ है। ठीक हुए रोगों की, रोगियों की कुल संख्या उनहत्तर लाख अड़तालीस हजार चार सौ सत्तानवे है। पिछले 24 घंटों में तिहत्तर हजार नौ सौ उन्यासी रोगी ठीक हुए हैं और रिकवरी दर बढ़कर नवासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत हो गई है। साथ ही मृत्यु दर घटकर एक दशमलव पाँच एक प्रतिशत रह गई है। केंद्र सरकार ने जीएसटी क्षतिपूर्ति की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी है। वित्त मंत्रालय ने 6000 करोड़ रुपए उधार लेकर राज्यों को भेजा है। केंद्र ने जानकारी दी है कि 21 राज्यों में से 16 राज्यों को राशि भेजी गई, पाँच राज्यों को नुकसान नहीं होगा। योजना के मुताबिक हर हफ्ते 6000 करोड़ रुपए की राशि भेजने की व्यवस्था की गई है। केंद्र आरबीआई से पांच दशमलव एक नौ फीसदी की दर पर कर्ज लेकर विशेष पैकेज के तहत राज्यों को रकम देगी। वहीं केंद्रीय बैंक से तीन से पांच सालों के लिए कर्ज लिया जाएगा। अभी इसी महीने जीएसटी परिषद की बयालीसवीं बैठक में क्षतिपूर्ति के मुद्दे पर चर्चा की गई थी, जिसके बाद केंद्र ने राज्यों को विशेष योजना के तहत पैसे देने का फैसला किया था।
फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफएटीएफ की पेरिस में हुई ऑनलाइन बैठक में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही रखे जाने पर फिर से मोहर लग गई है। शुक्रवार को जारी किए गए बयान में एफएटीएफ ने बताया कि पाकिस्तानी सरकार आतंकवाद के खिलाफ 27 सूत्रीय एजेंडे को पूरा करने में विफल रही है। एफएटीएफ ने यह भी कहा कि पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंधित आतंकवादियों के खिलाफ भी कोई ठोस कार्रवाई नहीं की है।
Regarding Pakistan, Pakistan remains on our increased monitoring list, the so-called grey list. The plenary recognized that Pakistan has made progress. The government has now completed 21 of 27 items of its action plan. The government of Pakistan has signaled its commitment to complete the rest of its action plan, but it is clear, even though Pakistan has made progress, it needs to do more. Pakistan cannot stop now. It needs to continue to carry out reforms, in particular to implement targeted financial sanctions and prosecute and sanctions those financing terrorism.
अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में महज 10 दिन शेष रह गए हैं। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अंतिम प्रेसिडेंशियल डिबेट के बाद फ्लोरिडा में एक बड़ी चुनावी रैली की। द विलेजेस पोलो क्लब में रैली को संबोधित करते हुए ट्रंप ने अंतिम डिबेट में डेमोक्रेट उम्मीदवार जो बाइडेन के प्रदर्शन की निंदा की। उन्होंने कहा, बाइडेन ने यह साबित किया है कि वो अमेरिका के राष्ट्रपति बनने के लायक नहीं हैं। ट्रंप और उनके प्रतिद्वंद्वी बाइडेन दोनों ने फ्लोरिडा पर ध्यान दिया है, जहां एक सप्ताह पहले हुए पोल में बाइडेन मामूली बढ़त से आगे थे। ट्रंप ने 2016 में पैंसठ वर्ष की आयु से अधिक मतदाताओं के मामले में 17 प्रतिशत मतों से जीता था, जबकि इस बार वो इस मामले में पीछे चल रहे हैं। ट्रंप वेस्ट पाम बीच में निजी मतदान करेंगे। वहीं डेमोक्रेट उम्मीदवार जो बाइडेन ने डेलावेयर के विल्मिंगटन में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा कि अगर उनकी जीत होती है तो वो सभी अमेरिकी नागरिकों को मुफ्त कोरोना वैक्सीन उपलब्ध कराएँगे। साथ ही उन्होंने कोरोना वायरस महामारी से लड़ने के लिए एक बिंदुवार योजना लोगों के सामने रखी, जिसमें यूनिवर्सल मास्किंग, व्यापक जांच और मुफ्त टीके शामिल हैं। ट्रंप पर निशाना साधते हुए बाइडेन ने कहा, अंतिम प्रेसिडेंशियल डिबेट में राष्ट्रपति ने महामारी को लेकर झूठ बोला।
दुनिया भर में कोरोना के मामलों का लगातार बढ़ना जारी है। दुनिया भर में अब तक कोरोना संक्रमण के कुल मामले चार करोड़ चौबीस लाख बासठ हजार के पार हो चुके हैं, जिसमें से ग्यारह लाख अड़तालीस हजार कोरोना के खिलाफ अपनी जिंदगी की जंग हार चुके हैं। दुनिया भर में तीन दशमलव एक चार करोड़ से ज्यादा लोग उपचार कराकर ठीक भी हो चुके हैं। कोरोना संक्रमण के सबसे ज्यादा सत्तासी दशमलव चार छह लाख मामले अमेरिका में हैं, जहां कल करीब इक्यासी हजार नए मामले दर्ज हुए। अमेरिका में कोरोना संक्रमण से अब तक दो लाख उनतीस हजार लोगों की मौत हो चुकी है। इसके बाद दूसरे नंबर पर ब्राजील में कोरोना संक्रमण से सबसे ज्यादा एक लाख छप्पन हजार लोगों की मौत हो चुकी है। ब्राजील में अब तक तिरपन लाख पचपन हजार मामले सामने आए हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख टेड्रोस एडनोम गेब्रेयेसस ने कहा है कि कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में दुनिया एक अहम मोड़ पर है और चेतावनी देते हुए कहा कि स्वास्थ्य सेवाओं पर ज्यादा दबाव पड़ने से उसके चरमरा जाने का खतरा है। कल जिनेवा से एक प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक ने कहा कि कुछ देश खासकर उत्तरी गोलार्ध में कोरोना वायरस को लेकर खतरनाक ट्रैक पर हैं। इस कारण अगले कुछ महीने कठिन होने वाले हैं। साथ ही उन्होंने दुनिया के नेताओं से आग्रह किया कि वो अपने-अपने देशों में तत्काल कार्रवाई करें ताकि आगे होने वाले अनावश्यक मौतों को रोका जा सके और स्वास्थ्य सेवाओं को चरमराने से भी बचाया जा सके।
We are at a critical juncture in this pandemic, particularly in the Northern Hemisphere. The next few months are going to be very tough, and some countries are on a dangerous track. Too many countries are seeing an exponential increase in cases, and that's now leading to hospitals and ICU running close or above capacity, and we're still only in October. We urge leaders to take immediate action to prevent further unnecessary deaths, essential health services from collapsing, and schools shutting again.
आज माता दुर्गा अष्टमी और नवमी है। तिथियों के उलटफेर की वजह से इस बार नवरात्र की अष्टमी और नवमी एक ही दिन मनाई जा रही है। दुर्गा अष्टमी का महत्व हिंदुओं में बहुत खास माना जाता है। अष्टमी के दिन मां पार्वती के महागौरी रूप की पूजा की जाती है।
एनडीए से अलग होकर बिहार चुनावों में।